इगनेशाय नमो नमह मित्रो अनोखा संगम चैनल में आपका हार्दिक स्वाकत है आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विशे में आज के पंचांग में तिथी वार नक्षत्र योग और करण की विस्तरित जानकरी के साथ साथ आज का शुब समय अभिजीत महुरत और रात का चोगडिया और आने वाले दिनों के वरत और तिवारों के बारे में पूरी पूरी जानकारी मिलती है आए जानते हैं आज का शुब पंचांग आज की तारीक 29 अगस्त 2022 आज का वार सोमवार आज विक्रम सम्मत 2089 शक्स सम्मवत 1944 गुजराती सम्मत 2078 और कली सम्मत 5124 चल रहा है आज भादरपद माह का सत्रवा दिवस है भादरपद माह के शुकल पक्ष की द्वीतिया तीन बच कर बीस मिनट दोपहर बाद तक रहेगी तदुबरांत तृत्यातिति प्रारम हो जाएगी आज के सूरोदय का समय है पांच बचकर 57 मिनट सुबह सुर्यास का समय 6 बचकर 47 मिनट शाम को रहेगा आज चंदरोदय का समय है 7 बचकर 32 मिनट सुबह और चंदरास का समय 8 बचकर 10 मिनट आज चंदर्मा कन्याराशी में विराजमान है आज सूर्य सिंगराशी में विराजमान है आज का सूर्य नक्षत्र है मगा नक्षत्र आज चंदर्मा उत्रा फ्रालगुनी नक्षत्र में 11 बच कर 4 मिनाट रातरी तक रहने वाले हैं तदुबरांत चंदर्मा हस्त नक्षत्र म आजाएंगे। आज का पहला करण कोलव तीन बज कर बीस मिनट दोपहर बात करेगा। आज का दूसरा करण तैतिल तीन बज कर उनतिस मिनट अगले दिन सुभह तक होगा। आने वाले व्रत और त्योहारों में तीस तारिक को सामवेद उपाकरम वरहाज यंति हर तालिका तीज होगी। 31 तारिक को गनेश चतूर्थी या विनायक चतूर्थी का व्रत रखा जाएगा। आज का योग साध्यं एक बच कर 4 मिनट अगले दिन सुभह तक रहीगा। इसके बाद शुभ योग प्रारंभ हो जाएगा। आज पूरवदिश्या में यात्रा ना करें। क्योंकि आज पूरवदिश्या में है दिशशूल। दिशाशुल में यात्रा करना शुब नहीं माना जाता है। यदि आपको अवशक हो यात्रा करना तब दरपन देखकर दूद पीकर अथवा पुश्प खाकर यात्रा के लिए जाएं तब दिशाशुल का परभाव कुछ कम हो सकता है। आए जानते हैं साध्ययोग के बारे में आपको यदि किसी से कोई विध्या या कोई विधी सीखनी हो तो यहाई योग अति उत्तम हैं साधना के लिए यहाई उत्तम माना गया है। इस योग में कार्य सीखने या करने में खूब मन लगता है और पूर्ण रूप से सफलता मिलती है। ज़िए आप साध्य योग में पैदा हुए हैं तो आप एक मेहनती, कूट नितिक और द्राड़ निश्चरी विक्ति हैं। आप अपने काम में विश्वाश रखते हैं और आपको भारी वित्य लाव प्राप्त होने और समाजिक मानता प्राप्त होने की संभावना है। अवशत जाप करना चाहिए। अमरत कालम योग 3 बच कर 32 मिनट दुपहर बाद से 5 बच कर 12 मिनट शाम तक रहेगा। मित्रो आज रवियोग का समय है 11 बच कर 4 मिनट रातरी से 5 बच कर 58 मिनट अगले दिन सुबह तक। रवियोग में गाय को भीगा हुआ गेहू खिलाने से भगवान सूर्य के किरपा प्रप्त होती है। मित्रो आज है सोमवार का दिन आए जानते हैं सोमवार के दिन क्या क्या काम करने चाहिए कौन से कारे नहीं करने चाहिए इसकी प्रकरती समय यह दिन शिवजी का दिन है और सोमवार के दिन उन लोगों को उपवास करना चाहिए जिनका सभाव अधिक उग्र है अर्थात उ लोग वरत रखते हैं उपवास करते हैं तो इससे उन निटीक उग्रता में कमी आएगी इसके लिए आप सिर पर भसम का तिलिक लगा सकते हैं सोमवर को निवेश करना अच्छा माना गया है इन्वेस्टमेंट जिरूर करें सोना चांदी शेर बजार में निवेश कर सकते हैं दक्षन पस्चिम और वायविदिशा अर्थाद उत्तर पस्चिम में यात्रा कर सकते हैं इसे दिन ग्रह निर्मान का कार्य प्रारंब किया जा सकता है शपत ग्रहन नोकुरी ज्वाइनिंग या राजय विशेक भी कर सकते हैं क्रशी कार्य या लेखन कार्य का आरंभ आज क किया जा सकता है दूद और घी का क्रया विक्रय किया जा सकता है इसे दिन किसी साधना की शिरुवात की जा सकती है इसे दिन अगने कौन दक्षन पूरव और उत्तर पूरव दिश्चा में यात्रा नहीं करने चाहिए किसी को सफेद वस्त्र या दूद इत्यादी दान में ना आज जानते हैं आज के दिन का चोगोडिया आज अमरत समय है पांच बच कर 57 मिनट सुभए से 7 बच कर 34 मिनट सुभए तक शुब समय नो बच कर 10 मिनट सुभए से 10 बच कर 46 मिनट तक चर समय एक बच कर 58 मिनट दो पहर से 3 बच कर 35 मिनट तक लाब समय तीन बच कर 35 मिनट दोपहरबाद से पांच बच कर 10 मिनट तक रहेगा अमरेज समय पांच बच कर 10 मिनट शाम से चा बच कर 40 मिनट तक रहने वाला है आज रात्री के जोगड़िये में चर समय चा बच कर 40 मिनट शाम से आठ बच कर 11 मिनट तक रहेगा लाब समय 10 बच कर 58 मिनट रात्री से 12 बच कर 22 मिनट मध्य रात्री तक है शुब समय 1 बच कर 40 मिनट अगले दिन सुबह से 3 बच कर 10 मिनट तक रहेगा अमरत समय 3 बच कर 10 मिनट अगले दिन सुबह से 4 बच कर 34 मिनट तक रहेगा चर समय चार बच का चुंतिस मिनट अगले दिन सुबह से पांच बच का सतावन मिनट तक रहने वला है ये था आज का शुबपनचांग आज बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नए अपडेट नई वीडियो के साथ तब तक देखते रहें अनोका संगम का चैनल और इसे ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें शेर करें लाइक करें कमेंट करें वीडियो में अन्द तक बनी रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद